Hello students, welcome back to ND Commerce Classes. कैसे हो आप सब? मुझे आशा है कि आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम जो टॉपिक करने वाले हैं वो है income from capital gain. तो ये जो टॉपिक है ये एक स्टूडेंट की डिमांड पे, उसकी रिकमेंडेशन पे मैं लेके आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस चैप्टर में हम पढ़ने क्या क्या वाले हैं वो देखेंगे, क्योंकि पूरा जो टॉपिक है उसके ऊपर ब्रीफ मतलब एक चैप्टर दिया गया है एंड बहुत ही मतलब बड़ा सारा चैप्टर दिया गया, तो उसी को शॉर्ट फॉर्म में मैंने करने की कोशिश करी है। तो सबसे पहले इसमें Capital Gain हमने जानना होगा कि क्या होता है, और फिर उसकी जो इनकम आएगी उस पर हम टैक्स वगैरह कैसे लगाएंगे, क्या कुछ करेंगे, तो उसके बारे में हम यहाँ पढ़ेंगे। तो गेन का मतलब होता है प्रॉफिट, ठीक है, और कैपिटल मतलब कि जो Capital Asset हम कहीं पे लगाएंगे तो उससे जो प्रॉफिट होगा, उससे जो हमें इनकम होगी, उस पर कैसे टैक्स वगैरह कैलकुलेट करना, उसके बारे में हम आज यहाँ पढ़ने वाले हैं। जनरली क्या होता है, आप कोई भी चीज़ आपने बेच दी, सेल कर दी, और उसकी जितनी कॉस्ट आई थी उतने में तो आप बेचोगे नहीं, मतलब जितना उसको बनाने में लगा था, फॉर एग्जांपल बनाने में लगा हंड्रेड रुपीज़, तो आप हंड्रेड में तो बेच नहीं दोगे, उस पर कुछ ज़्यादा अमाउंट लगा के फिर उसको बेचोगे। तो मान लेते हैं हमने वन ट्वेंटी में इसको बेच दिया, तो जो ट्वेंटी रुपी होगी वो उसका प्रॉफिट हो गया, या हम कह सकते हैं कि गेन हो गया, राइट। तो हमारी कुछ एक Capital assets होती है, वो क्या होती है उनको मैं अभी आगे बता दूंगी, ठीक है। तो जो Capital assets होती हैं वो प्रीवियस ईयर यानी पिछले साल की जो Capital assets हैं उसको हमने किसी को ट्रांसफ़र कर दिया, किसी भी बंदे को या फिर किसी कंपनी को हमने उसको ट्रांसफ़र कर दिया, बेच दिया। तो बेचने से जितनी अमाउंट का हमें प्रॉफिट या गेन हुआ उसको हम Capital Gain कहते हैं, ठीक है। इतना क्लियर हुआ? देखो जैसे यहाँ पे हमने कोई चीज़ बेची थी, उसकी कॉस्ट इतनी थी लेकिन बेची इतने में और फिर इतने का प्रॉफिट, वैसे ये Capital assets है जिसको हमने ट्रांसफ़र कर दिया, बेच दिया किसी चीज किसी को, तो उससे जो हमारा प्रॉफिट हुआ वो Capital Gain हुआ। जब हमारा सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा होता है, जैसे वन ट्वेंटी और हंड्रेड, तो वो होता है Capital Gain. लेकिन जब सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से कम होता है तो वो होता है कैपिटल लॉस। तो गेन भी हो जाता है, लॉस भी हो जाता है, बट जनरली हम Capital Gain की यहाँ पे बात करेंगे। अब जब हम Capital Gain निकालते हैं तो उसमें हमें तीन चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए कि Capital Asset क्या है, क्योंकि इसी के ऊपर तो निकल रहा है ना, इसी को हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं। तो Capital Asset क्या है इसके बारे में बताया गया है सेक्शन टू सबसेक्शन फोर्टीन में। फिर transfer of capital assets, capital assets का ट्रांसफ़र क्या होगा, and third one is computation of capital gain, the most important part of this chapter of this topic. सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट तो यही है ना कि कंप्यूट कैसे करेंगे, कैसे कैलकुलेट करेंगे Capital Gain को।
तो वो आता है सेक्शन 48 में। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि what do you mean by capital assets. Capital assets जैसे कि हमारी लैंड एंड बिल्डिंग, ज़मीन होगी, कोई भी बिल्डिंग होगी, फर्नीचर हो गया, प्लांट या मशीनरी हो गई, किसी भी कैपिटल का कोई भी हिस्सा शेयर हो गया, गुडविल होगी, इन्वेस्टमेंट जो हमने करी है, तो वो सारी होती है Capital Assets जिनको हम लंबे टाइम तक के लिए यूज़ करते हैं, लॉन्ग टर्म तक के लिए यूज़ करते हैं हम। जनरली ऐसा ही होता है, है ना। एक बार आपने कोई भी ज़मीन या बिल्डिंग अपने बिजनेस के लिए ख़रीद ली और मतलब डील वगैरह पक्की होगी, तो ऐसा होता है कि फिर बाद में उसको हम चेंज नहीं करते। या फिर मशीनरी, क्योंकि बिजनेस में तो भारी भारी मशीन लगती है, तो जनरली इसमें लॉन्ग टर्म की Capital Assets आती हैं। तो Capital Asset में भी टेंजिबल और इनटेंजिबल, टेंजिबल भी हो सकती है, इनटेंजिबल भी हो सकती है, मतलब हम उसको छू भी सकते हैं, ऐसी भी हो सकती है। और भाई गुडविल है, मतलब कोई भी बिजनेस है और उसने कितना नाम कमाया, कितनी ख्याति यानी प्रसिद्धि कमाई है, तो वो तो इंटेंजिबल होगी, उसको हम सिर्फ देख सकते हैं कि भाई वो कितनी फेमस है, छू नहीं सकते, तो वो इंटेंजिबल होगी। और फिक्स्ड और करंट, ठीक है, तो ये हम प्लस वन प्लस टू में पढ़ चुके हैं कि क्या कुछ होता है। ओके, अब देखो आगे Capital Assets के रिगार्डिंग दो बातें कही गई हैं। पहली चीज़ क्या कि वो जो Capital Assets है ना, वो कोई भी प्रॉपर्टी हो सकती है एक टैक्स पेयर यानी एसएससी जिसको टैक्स पे करना है उसकी, और वो बिजनेस और प्रोफेशन से रिलेटेड हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती। यानी कोई भी प्रॉपर्टी है आपके पास और वो आपके बिजनेस या जो भी आप प्रोफेशन कर रहे हो तो उससे वो रिलेटेड है या नहीं है, तो भी वो Capital Asset कहलाएगी अगर हमने उसका ट्रांसफ़र कर दिया है। फिर उसके बाद Capital Assets में वो सिक्योरिटीज़ भी इंक्लूड होंगी जो कि एक फॉरेन इन्वेस्टर की सिक्योरिटी है, और ये सारी सिक्योरिटी सेबी एक्ट 1992 के अंडर हमने इन्वेस्ट करी हुई है। Is that clear? तो Capital Assets के रिगार्डिंग दो ये प्रोविजंस हैं। उसके बाद देखो भाई, Capital Assets जो है अब हमने उसको ट्रांसफ़र करा, अब वो थोड़े टाइम तक के लिए भी हो सकता है और ज़्यादा टाइम तक के लिए भी। तो अगर थोड़े टाइम टाइम तक के लिए वो होंगी, मतलब शॉर्ट टर्म Capital Assets अगर वो हैं, तो उन पे जो लाभ होगा वो होगा short term capital gain, short term के लिए जो लाभ होगा। और अगर वो लॉन्ग टर्म Capital Assets हैं तो लॉन्ग टर्म Capital Gain होगा। इसके रिगार्डिंग देखो ये हाँ, कुछ चीज़ें हैं, क्या है इनको पढ़ते हैं। मतलब कि हम एसेट्स को कैसे डिफ्रेंशिएट करें, कैसे पता करें कि भाई वो शॉर्ट टर्म Capital Assets है या लॉन्ग टर्म। अगर तो एसएससी ने वो assets less than sixty thirty six month, मतलब छत्तीस महीने से कम टाइम के लिए अपने पास रखी है और कम टाइम के लिए उसने यूज़ करी है, तो वो शॉर्ट टर्म Capital Assets होगी और उसको ट्रांसफ़र करने या सेल करने से जो भी हमें प्रॉफिट होगा वो शॉर्ट टर्म Capital Gain होगा। लेकिन अगर वो एसेट्स हमने 36 महीने या फिर 36 महीने से ज़्यादा टाइम के लिए अपने पास रखी है या फिर यूज़ करी है, तो फिर उन एसेट से जो प्रॉफिट होगा, जो गेन होगा, वो लॉन्ग टर्म Capital Gain होगा। लिस्टेड सिक्योरिटीज़ की अगर बात करें, जैसे कि शेयर्स, बॉन्ड्स, जो कि कहीं किसी स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है, जैसे सेबी के रूल एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग सेबी के अंदर लिस्टेड है, या फिर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है, या फिर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है, मान लेते हैं ऐसा कुछ है, तो अगर वो लिस्टेड सिक्योरिटी, मतलब अगर लिस्टेड सिक्योरिटी अगर वो है, तो अगर हमने उनको 12 महीने से कम टाइम के लिए अपने पास रखा है या फिर यूज़ करा है या इन्वेस्ट करा है 12 महीने से कम टाइम के लिए, तो वो शॉर्ट टर्म Capital Gain होगा उन एसेट से। और अगर उन ज़्यादा 12 महीने से ज़्यादा टाइम के लिए या फिर 12 महीने के लिए हमने उनको इन्वेस्ट करा है इन शेयर्स या बॉन्ड्स को, तो उनसे जो गेन होगा वो लॉन्ग टर्म Capital Gain होगा। और इस तरह की जो सिक्योरिटी है वो लॉन्ग टर्म Capital assets या लॉन्ग टर्म कैपिटल सिक्योरिटीज़ होंगी। अगर नॉन लिस्टेड सिक्योरिटी की बात करें तो 24 मंथ से कम अगर है तो शॉर्ट टर्म Capital assets होंगी, उन पे जो प्रॉफिट होगा शॉर्ट टर्म Capital Gain होगा। और 24 मंथ या फिर उससे ज़्यादा के लिए है तो लॉन्ग टर्म Capital Gain. ये जो है ग्रेटर देन का साइन होता है और ये इक्वल का साइन होता है और ये लेस देन का साइन होता है, ये पता ही होगा आपको, ठीक है। ओके, तो तो हमने देखा कि जो हमारा Capital Gain है उसके तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर है, जिसमें हमने पढ़ा कि Capital assets क्या होती है और वो जो Capital assets है उसके रिगार्डिंग दो प्रोविजंस जो है वो क्या है, और उसके रिगार्डिंग जो गेन होगा, मतलब हम कैसे पता करेंगे कि शॉर्ट टर्म है या लॉन्ग टर्म है। लेकिन अब Capital assets में भी कुछ ऐसी है जिनमें हम ऐसा बोल सकते हैं कि following are not included in capital assets, कि Capital assets में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड नहीं की जाती, शामिल क्या-क्या नहीं किया जाता। तो चलिए उन्हें देख लेते हैं। तो कौन-कौन सी इंक्लूड नहीं होती भाई, देखो एनी स्टॉक, कंज्यूमेबल स्टोर और raw materials B and P excluded, मतलब कोई भी ऐसा स्टॉक है जो कि रॉ मटेरियल के फॉर्म में है या तो कच्चे माल की फॉर्म में है या फिर कंज्यूमेबल स्टोर, स्टोर की फॉर्म में है, और वो आपका जो बिजनेस एंड प्रोफेशन था उसे एक्सक्लूड कर दिया गया है, निकाल दिया गया है बाहर, तो फिर हम उसको Capital assets नहीं मानेंगे। फिर उसके बाद आता है एग्रीकल्चर लैंड। एग्रीकल्चर लैंड जो है उसको कब नहीं मानेंगे हम Capital assets, जब वो एक ऐसी जगह पे है वो ज़मीन जहाँ की पॉपुलेशन दस हज़ार से कम है। यानी हम ऐसे कह सकते हैं कोई भी एग्रीकल्चर लैंड, मतलब एक ऐसी लैंड जहाँ पे कृषि होती है, एग्रीकल्चर से रिलेटेड काम होता है, तो वो अगर रूरल एरिया या फिर दस हज़ार से कम पॉपुलेशन वाले एरिया में बनाई गई है तो फिर उस पर जो भी एसेट्स वगैरह होगी उसको हम Capital एसेट नहीं मानेंगे।
65% गोल्ड बॉन्ड्स 1977 की स्कीम के अकॉर्डिंग 7% गोल्ड बॉन्ड्स 1980 की स्कीम के अकॉर्डिंग और नेशनल डिफेंस गोल्ड बॉन्ड 1980 की स्कीम। तो ये तो स्कीम के नेम है जो आपको याद करने होंगे। अगर इनको सेंट्रल गवर्नमेंट इशू किया है, अगर इस ये जो स्कीम है इन स्कीम के अकॉर्डिंग इनको सेंट्रल गवर्नमेंट ने इशू करा है तो फिर इनको हम Capital Assets में इंक्लूड नहीं करेंगे। स्पेशल बियरर बॉन्ड्स जो कि 1991 के अंडर आते हैं उनको भी Capital Assets में शामिल नहीं किया जाता। स्पेशल बियरर बॉन्ड्स जो कि 1991 के अंदर आते हैं उनको भी Capital Assets में इंक्लूड नहीं किया जाता। गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड, ऐसे गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड जो कि गोल्ड डिपॉजिट स्कीम 1991 के अंडर आते हैं, ऐसे गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड्स जो कि गोल्ड डिपॉजिट स्कीम 1991 के अंडर आते हैं उनको भी हम इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे, उनको भी हम Capital Assets नहीं मानेंगे। उसके बाद सिक्योरिटी डिपॉजिट, ऐसे सिक्योरिटी डिपॉजिट जो कि गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम 2015, ओके, गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम 2015 के अंदर जो भी सिक्योरिटी डिपॉजिट्स आते हैं उनको हम Capital Assets में शामिल नहीं करेंगे। कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी है जो कि एसएससी, कोई भी मतलब टैक्स पेयर जो है वो या फिर उसकी फैमिली का कोई भी मेंबर अगर उस मूवेबल प्रॉपर्टी को अपने पर्सनल यूज़ के लिए यूज़ कर रहा है जबकि है वो बिजनेस की, तो फिर हम उसको Capital Assets नहीं मानेंगे। ठीक है, तो हमने यहाँ पे एक टॉपिक कवर कर लिया Capital Asset वाला। अब हम करेंगे next topic transfer of capital asset, section 2 subsection 47। Transfer of capital asset पे क्या क्या चीज़ें ट्रांसफ़र में इंक्लूड होगी। वैसे आपको पता ही है ये तो कि हम कोई भी चीज़ सेल कर रहे हैं या फिर कोई भी चीज़ एक्सचेंज कर रहे हैं एक के बदले दूसरी चीज़, किसी भी एसेट का या फिर प्रॉपर्टी का, तो वो ट्रांसफ़र कहलाएगा। Extinguish of rights in respect of assets, अगर आपने कोई एसेट जो है वो किसी को दे दी तो फिर उसके अधिकार, उसके जो राइट्स उस पर जो थे वो भी आपके चले गए ना। तो जब आपके उस एसेट्स पर से राइट चले जाते हैं और दूसरे बंदे को वो राइट मिल जाते हैं तो वो भी ट्रांसफ़र कहलाता है। मैच्योरिटी और redemption of zero coupon bond, zero coupon bond की मैच्योरिटी का टाइम आ गया या फिर उसके रिडम्पशन हमने कर दिया है तो वो भी ट्रांसफ़र के अंदर आएगा। कोई भी बिजनेस है अगर हमने उसको कन्वर्ट कर दिया लिमिटेड लाइबिलिटी वाली कंपनी में, बिजनेस को लिमिटेड लाइबिलिटी वाली कंपनी में कन्वर्जन अगर कर दिया तो वो भी ट्रांसफ़र के अंदर आएगा। अगर कोई भी ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र प्रॉपर्टी एक्ट 1882 के सेक्शन 53 ए के अकॉर्डिंग हुआ है तो वो भी ट्रांसफ़र कहलाएगा। ओके, तो ये चीज़ें आएँगी ट्रांसफ़र के अंदर। अब सबसे मेन टॉपिक जो है वो अब होगा, वो है computation ऑफ Capital Gain की Capital Gain को कंप्यूट कैसे करेंगे। उसके लिए मैंने एक टेबल भी बनाई है, बिकॉज बिना टेबल के वो होने वाला नहीं था, बड़ा ही टॉपिक था और फिर उसमें भूलने वाला पूरा वो सिस्टम है, तो इसीलिए उसके लिए मैंने टेबल बनाई है जिससे आपको बड़े अच्छे से वो चीज़ जो है वो समझ आ जाएगी। तो चलिए करते हैं most important topic of this chapter, computation of capital gain.
Okay, तो दिस इज़ computation. और इस computation में एक तो ये ज़रूरी है ही कि भाई क्या कुछ है, इसके अलावा इसमें exemption जो है ना वो भी बहुत बड़ी मतलब इंपॉर्टेंट है। तो exemption के लिए टेबल बनाई है और computation के लिए फॉर्मूला है ही। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर Capital Gain शॉर्ट टर्म वाला है, शॉर्ट टर्म Capital Gain है, तो हम उसको कैसे निकालेंगे, कैसे कंप्यूट करेंगे? एंटायर अमाउंट ऑफ कंसीडरेशन कि कोई भी, अ, हमने कोई भी चीज़, कोई भी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करी है तो उसके बदले में हमें जो मिला है, मतलब सेलिंग अमाउंट जिसे हम बोल सकते हैं, सेल करने के बाद हमें जो पैसे मिल रहे हैं, ठीक है, तो वो चीज़ हो जाती है। इसको हिंदी में बोलते हैं प्रतिफल, मतलब किसी चीज़ के बदले में हमें जो अमाउंट मिलती है वो होती है कंसिडरेशन की अमाउंट। तो उसमें से हमने कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, जितने में हमने उसको ख़रीदा था, एज अ कच्चे माल के रूप में ख़रीदा था, मतलब रॉ मटेरियल के रूप में ख़रीदा था या जैसे भी, तो इस कंसिडरेशन वाले अमाउंट में एक्वायर करने की जो अमाउंट है उसको घटा देंगे, लेस कर देंगे। फिर उसको ख़रीदा भी था हमने किसी एसेट को, फिर उसमें कुछ खराबी थी तो उसको इम्प्रूवमेंट करा, तो इम्प्रूवमेंट की जो कॉस्ट आएगी वो भी घट जाएगी। और उसके ऊपर सेलिंग एक्सपेंसेस, जैसे कि किसी को कमीशन दिया, किराया दिया, उसको जहाँ से हम लेके आए वहाँ से ले जाने में जो अमाउंट लगी, ठीक है, या फिर उसको बेचने पे जो भी एफर्ट्स हमने लगाए, तो वो सेलिंग एक्सपेंसेस में आ जाएंगे, तो वो भी इसमें लेस हो जाएंगी। और इसके अलावा जो भी एग्जेम्पशंस है, जो कि मैं अभी पढ़ाने वाली हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, तो वो एग्जेम्पशंस भी उससे रिलेटेड जो भी एक्सपेंसेस है वो भी इसमें माइनस हो जाएंगी। तो क्या क्या माइनस हुआ? कंसिडरेशन के अमाउंट में से एक्विजिशन की कॉस्ट, इंप्रूवमेंट की कॉस्ट, सेलिंग एक्सपेंसेस और exemption, इनको माइनस करने के बाद जो अमाउंट आती है वो आती है net short term capital gain, मतलब हमारी नेट वैल्यू, शुद्ध मूल्य जो है Capital Gain का, वो आ जाएगा। उसके बाद अगर ये तो था कि शॉर्ट टर्म Capital Gain कैसे कंप्यूट करेंगे, लेकिन अगर हमें कंप्यूट करना है लॉन्ग टर्म Capital Gain तो कैसे करेंगे? सेम टू सेम वैसा ही है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है, और वो डिफरेंस है इंडेक्स्ड का। तो ये इंडेक्स्ड क्या होता है? इंडेक्स्ड का मतलब होता है कि जैसे कि मान लेते हैं कोई भी <clears throat> कोई भी एसेट है तो उसकी प्राइस है इतनी फॉर एग्जांपल, लेकिन फिर क्या होगा, जब जब इन्फ्लेशन होगी, मतलब कि महंगाई बढ़ेगी, तो उसकी प्राइस में भी तो कुछ ना कुछ अफेक्ट आएगा, वो भी या तो बढ़ेगी या फिर कम होगी, है ना, या तो बढ़ सकती है या फिर कम हो सकती है, ऐसा ही कुछ होगा। तो इंडेक्स्ड का मतलब है कि जो वो चेंज हुआ उसके अकॉर्डिंग जो अमाउंट आई वो अमाउंट, ठीक है, साथ के साथ कैलकुलेट कर ली जाती है ये अमाउंट। तो जितनी आपको कंसिडरेशन मिली किसी चीज़ के बदले में, उसमें से इंडेक्स्ड कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कि उस टाइम खरीदी होती तो इतनी अमाउंट होती है और अब अगर खरीदी होती तो इतनी अमाउंट होती, तो उसके ऊपर तो वो जो इंडेक्स्ड कॉस्ट है वो घट जाएगी, इंडेक्स्ड कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट घट जाएगी और इंडेक्स्ड सेलिंग एक्सपेंसेस यानी कॉस्ट ऑफ ट्रांसफ़र जो है वो घट जाएगी और एग्जाम्पशंस भी घट जाएंगी। ये सारी चीज़ें लेस हो जाएंगी तो net long term capital gain आएगा। और इसमें इंडेक्स का यूज़ होता क्यों है? क्योंकि ये लंबे टाइम तक के लिए हम इस एसेट्स पे इसको यूज़ कर रहे हैं ना, वो तो शॉर्ट टर्म के लिए था तो कोई चेंज ही नहीं है शॉर्ट टर्म में तो, लेकिन लॉन्ग टर्म में तो काफ़ी चेंज आते हैं। तो वो जो चेंज्ड वैल्यू है, changed cost of acquisition, changed cost of improvement, changed selling expenses, तो वो सारी चीज़ें यहाँ आ जाती हैं। अब पढ़ लेते हैं हम क्या एग्जाम्पशंस। सेक्शन 54 से रिलेटेड होती है ये सारी एग्जाम्पशन और ये आ जाती है। और ये जो टॉपिक्स हैं वो है बीकॉम फाइनल ईयर में हमने पढ़ा होगा। Capital gain exempt from tax. तो देखो 5 स्टार का मतलब इतना है कि ये जो टॉपिक है बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ऐसी Capital Gain की अमाउंट जो कि जिसके ऊपर टैक्स लगता ही नहीं, जो कि टैक्स से बिल्कुल फ्री है, exemption जिस पे मिली हुई है, वो टॉपिक। तो capital gain from transfer of residential house, कि अगर कोई एसएससी यानी टैक्स पेयर जो कि टैक्स पे कर रहा है वो अपना रेजिडेंशियल हाउस जिस घर में वो रहता था उसको अगर ट्रांसफ़र कर देगा किसी को, मतलब बेच देगा, तो उस पर उसको Capital Gain होगा। तो उस Capital Gain की जो अमाउंट होगी उस पर टैक्स कितना, मतलब आपको नहीं देना पड़ेगा, कितना एग्जेम्प्ट है, वो सेक्शन 54 में दे रखा है। उसके बाद capital gain from transfer of agriculture land, कोई ऐसी ज़मीन है जो कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, जिस पे खेती वगैरह होती है, तो अगर एसएससी इस लैंड को किसी दूसरे को ट्रांसफ़र कर दे तो उस पर कैसे कैलकुलेशन करेंगे हम, वो सेक्शन 54 बी के अंडर आता है। उसके बाद capital gain arising from continuous acquisition of land और बिल्डिंग ऑफ इंडस्ट्रियल एंटरप्राइज, कि भाई कोई लैंड और कोई एंटरप्राइज है, मतलब बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, उसका कोई हिस्सा है, चाहे वो बिल्डिंग हो या फिर लैंड हो, तो उसका ट्रांसफ़र अगर हम किसी बंदे को कर रहे हैं और वो जो बंदा है वो कौन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, हम ऐसा भी बोल सकते हैं, तो उससे हमें कुछ भी Capital Gain वगैरह होता है तो उसकी कैलकुलेशन हम सेक्शन 54 डी के अकॉर्डिंग करते हैं। फिर उसके बाद capital gain from transfer of long term capital assets, कोई लॉन्ग टर्म Capital Asset है लंबे टाइम तक के लिए, चाहे आप बिल्डिंग लगा सकते हो, चाहे आप मशीनरी लगा सकते हो, कुछ भी ऐसी है, तो उसका अगर आप ट्रांसफ़र कर रहे हो तो उस पर हम कैसे एग्जेम्प्टेड जो अमाउंट है उसकी कैलकुलेशन करेंगे, वो होगी सेक्शन 54 ई सी के अंडर। एल टी सी जी यानी लॉन्ग टर्म Capital Gain हो रहा है, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी, बिल्कुल ऐसे ही आप, अ, रेजिडेंशियल आपकी प्रॉपर्टी है और आप उसको ट्रांसफ़र कर रहे हो किसी दूसरे बंदे को, तो उसकी कैलकुलेशन होगी सेक्शन 54 जी बी के अंडर। फिर से यही लॉन्ग टर्म Capital assets, ये अलग वाली एसेट है, दोनों बता दूँगी मैं कौन कौन सी है। ये सेक्शन 54 डबल ई के अंडर आती है। और Capital Gain, जब आप कोई आपकी इंडस्ट्री है और उसको अर्बन एरिया मतलब शहरी क्षेत्र, शहरी जो एरिया है उससे उसको आप ट्रांसफ़र कर रहे हो, दूसरी जगह शिफ्ट कर रहे हो, और वो जगह कौन सी होगी, नॉन अर्बन एरिया में अगर आप शिफ्ट कर रहे हो, तो सेक्शन 54 जी के अकॉर्डिंग हम कैलकुलेट करेंगे इसकी exemption, कितनी exemption हमें मिलेगी।
फिर capital gain from transfer of assets regarding, इसमें भी हम एसेट्स की वो कर रहे हैं, ट्रांसफ़र कर रहे हैं अर्बन एरिया से कहाँ पे, एस ई जेड यानी स्पेशल इकोनॉमिक जोन वाले जो एरिया है वहाँ पे हम डाल रहे हैं, तो सेक्शन 54 जी ए में आएगी। तो ठीक है, इनको अब बिल्कुल अच्छे से एक टेबल की फॉर्म में जो मैंने लिखा है वो पढ़ लेते हैं, समझ आ जाएगा ये। तो हमारा फर्स्ट क्या था, ट्रांसफ़र ऑफ रेजिडेंशियल हाउस, उससे जो Capital Gain हुआ उसकी exemption सेक्शन 54 के अकॉर्डिंग होती है ना कैलकुलेशन। तो चलिए देख लेते हैं सेक्शन 54। इसमें ना देखो सबसे पहली चीज़ तो ये जो पॉइंट्स दे रखे हैं ना ऊपर रेड कलर के पेन से जो लिखे हुए हैं बड़े इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हर एक उसमें यूज़ होंगे, तो आप इनको सेपरेटली लिख सकते हो। पहले आपने, अ, मान लिया ये लिख दिया capital gain from transfer of residential house section 54 लिख दिया। फिर कैलकुलेशन में आप फर्स्ट पॉइंट डालोगे एसेट्स विच आर ट्रांसफर्ड, कि, अ, सबसे पहले सेक्शन डालोगे कि सेक्शन 54 होता है इसमें। फिर इसमें कौन सी एसेट ट्रांसफ़र होगी, रेजिडेंशियल हाउस ट्रांसफ़र होगा। कौन सा एसएससी लाइबल होगा, मतलब किसको टैक्स पे exemption मिलेगी, वो या तो इंडिविजुअल हो सकता है या एच यू एफ, मतलब कोई कंपनी नहीं हो सकती। अगर किसी कंपनी ने ऐसा करा है तो वो उसको exemption नहीं मिलेगी। या तो कोई एक इंडिविजुअल बंदा है, कोई पर्सन है, या फिर हिंदू अविभाजित परिवार, हिंदू अनडिवाइडेड जो फैमिली होती है, उन्होंने अगर ऐसी ट्रांसफ़र करी है तो वो ही, उनको ही टैक्स पे exemption मिलेगी। लेकिन कब मिलेगी, इसकी एक कंडीशन है, और वो कंडीशन क्या है कि वो जो हाउस है वो उन्होंने 24 मंथ से कम टाइम तक के लिए यूज़ किया हो, या फिर 24 मंथ से कम टाइम तक के लिए उन्होंने रखा हो अपने पास, उसके बाद उन्होंने ट्रांसफ़र करा है, तभी उनको exemption मिलेगी। और टैक्स की exemption कितने तक मिलेगी, जितने का उन्होंने नया घर खरीदा है ना, उस नए घर की कॉस्ट के हिसाब से उनको exemption मिलेगी। Time period, time period for investment कि भाई ये इन्वेस्ट कितने टाइम बाद, अ, मतलब कितने टाइम तक वो इन्वेस्टमेंट कर सकता है। अगर ट्रांसफ़र करने के पहले की बात है तो एक साल के अंदर अंदर उसको ऐसा नया घर वगैरह जो है वो ख़रीद लेना चाहिए, है ना, मतलब अपनी इन्वेस्टमेंट कर देनी चाहिए। और आफ्टर ट्रांसफ़र की अगर बात करें, मान लो ट्रांसफ़र उसने कर दिया है घर, तो फिर उसको दो साल के अंदर अंदर ख़रीद लेना चाहिए, और अगर बना रहा है तो तीन साल के अंदर अंदर नया घर बना देना चाहिए, तभी उसको exemption मिलेगी, है ना, क्योंकि नए घर की कॉस्ट पे तो exemption मिलनी है ना, तो उस हिसाब से। और जो नॉन यूज्ड अमाउंट है उसका हम क्या करेंगे, मतलब ऐसी अमाउंट जो आपने यूज़ ही नहीं करी उसको capital gains account plan 1988 के अकॉर्डिंग अकाउंट होता है, तो Capital Gains अकाउंट, ठीक है, तो उसमें हम उसको डिपॉजिट करा देंगे नॉन यूज्ड अमाउंट को। और अगर आप न्यू एसेट को सेल करना चाहते हो तो विद इन थ्री ईयर आपको सेल कर देनी होगी, नहीं तो फिर उस अमाउंट पे टैक्स पे करना पड़ेगा आपको, ठीक है। विद इन थ्री ईयर वो एग्जेम्प्टेड है तो उसके अंदर अंदर आपको सेल कर देनी है। तो फर्स्ट आपको आई होप समझ आया होगा।
फिर सेकंड हमने पढ़ा था एग्रीकल्चर लैंड वाला, तो इसमें भी देख लेते हैं। एग्रीकल्चर लैंड 54 बी के अंडर आता है। इसमें आपको क्या ट्रांसफ़र करनी होती है, एग्रीकल्चर लैंड ट्रांसफ़र करनी होती है। इसमें कौन कौन से एसएससी होते हैं जो कि अगर ऐसी लैंड ट्रांसफ़र कर दे तो उनको टैक्स exemption मिल जाएगी, तो वो इंडिविजुअल हो सकता है या एचयूएफ हो सकता है। कितने टाइम पीरियड तक के लिए उनके पास होनी चाहिए थी ये ज़मीन, 24 मंथ तक के लिए होनी चाहिए थी, मतलब इससे ज़्यादा मंथ के लिए नहीं होनी चाहिए। इसमें 24 से ज़्यादा मंथ के लिए था, ग्रेटर देन था, सॉरी ये मैंने आपको कम बोल दिया, तो 24 से ज़्यादा के लिए था इसमें, ठीक है। तो इसमें 24 मंथ के लिए होनी चाहिए और फिर अ, अगर ऐसा है तो फिर आपको मिल जाएगी exemption. Exemption किस अमाउंट पे मिलेगी, जो न्यू लैंड आपने खरीदी है ना उस अमाउंट पे। और कब तक खरीद सकते हैं न्यू लैंड हम, after transfer within two years. जब हमने ट्रांसफ़र कर दी अपनी ज़मीन तो उसके दो साल के अंदर अंदर हमने खरीद लेनी है और फिर उस कॉस्ट पे हमको exemption मिल जाएगी। नॉन यूज्ड अमाउंट का क्या करें, Capital Gain अकाउंट जो प्लान था 1988, तो Capital Gain अकाउंट में डिपॉजिट करा दो। और सेल कब कर सकते हैं हम उस एसेट्स को, अगर न्यू एसेट्स हमने खरीदी है तो विद इन थ्री ईयर हम उसको सेल कर सकते हैं, अदरवाइज उस पर टैक्स लग जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा था लैंड और बिल्डिंग वाला, कि लैंड और बिल्डिंग जो है एक इंडस्ट्रियल एंटरप्राइज की जो लैंड और बिल्डिंग है तो उसके, उसका हम यहाँ पे ट्रांसफ़र करेंगे। एसएससी कौन लाइबल होगा, एनी एसएससी कोई भी हो सकता है, इंडिविजुअल हो सकता है, एचयूएफ हो सकती है, कंपनी हो सकती है, है ना, तो कोई भी हो सकता है। और उसके पास एसेट्स जो है वो कितने टाइम पीरियड तक के लिए उसके पास होनी चाहिए, 24 मंथ भी हो सकती है, उससे ज़्यादा टाइम के लिए भी हो सकती है। किस कॉस्ट तक उसको exemption मिलेगी, नई लैंड और बिल्डिंग जो है या नई जो इंडस्ट्रियल एंटरप्राइज उसने खरीदी है उसकी कॉस्ट तक। और उसके बाद कब वो इन्वेस्ट कर सकता है, मतलब नई एसेट्स कब तक खरीद सकता है, after transfer within three year, जब वो ट्रांसफ़र करेगा तो उसके तीन साल के अंदर अंदर। और जो नॉन यूज अमाउंट है उसको कहाँ डालेगा, वही अपना Capital Gain अकाउंट प्लान में डाल देगा। और उस नई एसेट को सेल करना चाहते हैं तो कब तक सेल कर सकता है, तो फिर वही तीन साल के अंदर अंदर सेल कर सकता है, तब तक तो वो एग्जाम्प्टेड है, मतलब तब तक तो उस पर टैक्स लगना नहीं, बाद में उस पर टैक्स लग जाएगा। Okay, next long term capital assets, तो दो टाइप की थी है ना, हमने दो पढ़ी थी, मैंने बोला था कि मैं बता दूंगी। तो लॉन्ग टर्म Capital Asset जो कि सेक्शन 54 ईसी से रिलेटेड है, उसमें कोई भी एसएससी है, हर किसी को टैक्स पे exemption मिल जाएगी, छूट मिल जाएगी। तो आ, कब तक वो उसको यूज़ कर सकते हैं, जितना उसका टाइम पीरियड है। लॉन्ग टर्म Capital Asset का मतलब यहाँ पे है जितना टाइम पीरियड के लिए वो एसेट हमने खरीदी थी उतने टाइम पीरियड तक के लिए हमारे पास हम उसको रख सकते हैं, जैसे दस साल, पंद्रह साल, ठीक है, या फिर महीने जितने भी होते हैं वो। और इसमें आपको मतलब टैक्स की exemption किस अमाउंट तक मिलेगी, आपने जो भी नया बॉन्ड्स वगैरह ख़रीदे हैं या फिर आर ई सी लिमिटेड्स का कुछ ख़रीदा है आपने तो उस अमाउंट तक मिलेगी। और आप नई जो ये बॉन्ड्स वगैरह है उसमें कब तक इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, विद इन सिक्स मंथ।
ट्रांसफ़र के छः महीने के अंदर अंदर। और फिर वही नॉन यूज्ड अमाउंट को हम कैपिटल गेन्स अकाउंट प्लान में डाल देंगे और हमें विद इन थ्री इयर्स जो है सेल कर देनी है मतलब उस चीज़ को कहीं और लगा देना है। लेकिन यहाँ पे लॉन्ग टर्म Capital Gain होगा क्योंकि लॉन्ग टर्म Capital assets की बात हो रही है और यहाँ पे सिंपल Capital Gain था, फिर ये टैक्सेबल हो जाएगा। अच्छा, next long term capital assets होगी, सेक्शन 54 डबल ई होगा, किसी भी एसएससी को मिल सकता है एग्जेम्पशन। और लॉन्ग टर्म Capital assets का जितना टाइम पीरियड है उतने टाइम पीरियड तक के लिए हम उसको यूज़ और कीप करके रखेंगे, ठीक है। और लेकिन इसमें बॉन्ड्स नहीं आएँगे, इसमें आएँगे यूनिट्स ऑफ नोटिफाइड फंड। ये जो दोनों सेक्शंस है ना, इसमें डिफरेंट ये है कि इसमें नई एसेट जो होगी इन्वेस्टमेंट के लिए वो बॉन्ड्स होंगे और डबल ई वाले में जो नई एसेट्स होगी वो नोटिफाइड फंड्स होंगे, ठीक है। और फिर वही कि ट्रांसफ़र के छः महीने के अंदर अंदर आपको नई यूनिट्स जो है वो ख़रीद लेनी है और नॉन यूज्ड अमाउंट को Capital Gain अकाउंट प्लान में डाल देंगे और वही लॉन्ग टर्म Capital Gain होगा। सेम सारी चीज़ें सेम सेम चल रही है। एक बार स्टार्टिंग का फर्स्ट समझ आ गया ना तो बाकी सारी चीज़ें सेम सेम है। फिर तीन रहेगी, fifty four G, fifty four G A और जी बी। जी में जो है वो क्या है, industrial enterprise from urban area, कि शहरी क्षेत्र से हम दूसरी जगह ट्रांसफ़र करने वाले थे, तो इसमें कौन सी एसेट्स आएंगी, वो एसेट्स जो कि हम अर्बन एरिया से दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर रहे हैं। कौन कौन एसएससी होंगे जिनको ये टैक्स पे exemption मिल जाएगी, एनी एसएससी, मतलब किसी को भी मिल जाएगी। और लॉन्ग टर्म Capital Asset है या शॉर्ट टर्म Capital Asset है, लॉन्ग टर्म Capital Asset है तो जितना टाइम पीरियड है उतने टाइम पीरियड के लिए, शॉर्ट टर्म है तो जितने टाइम पीरियड के लिए वो रखनी है उतने के लिए रखेंगे, अदरवाइज नहीं रखेंगे। टैक्स एग्जेम्प्टेड अमाउंट कितनी होगी, जितनी आपने एक्सपेंसेस करा है उसके एसेट के ट्रांसफ़र से या उसके यूज़ से रिलेटेड नॉन अर्बन वाले एरिया में भेजने के लिए, तो उतने पे आपको exemption मिल जाएगी। आप कब तक कर सकते हो exemption, before transfer one year तक और आफ्टर ट्रांसफ़र थ्री ईयर तक। बाकी फिर सेम टू सेम है, कैपिटल गेन्स अकाउंट में डाल देंगे। और ये जो है सेल ऑफ न्यू एसेट्स, जैसे हमने fifty four B, fifty four D, fifty four में कराया ना, वैसे ही हम सेल कर सकते हैं, मतलब थ्री ईयर के अंदर अंदर सेल कर सकते हो, अदरवाइज टैक्सेबल हो जाएगी। फिर उसके बाद फिफ्टी फोर जी ए, इसमें भी हमने अर्बन एरिया से ट्रांसफ़र करने वाले थे किसी एंटरप्राइज को, तो वो एंटरप्राइज आ जाएंगी इसके अंदर। कोई भी एसएससी जो है वो लाइबल होगा। लॉन्ग टर्म Capital Asset का टाइम पीरियड या शॉर्ट टर्म Capital assets का टाइम पीरियड आएगा। लेकिन इसमें हम ट्रांसफ़र करने के लिए कहाँ पे नई एसेट्स क्या होगी, एस ई जेड में डालना, उस एसेट को S E Z special economic zone unit में डालना। और नॉन यूज्ड अमाउंट।
अच्छा बिफोर ये भी वही सेम टू सेम आ रहा है इसका टाइम पीरियड भी, कि बिफोर ट्रांसफ़र वन ईयर के अंदर अंदर उसको एस सी जेड में कन्वर्ट कर देना है, आफ्टर ट्रांसफ़र थ्री ईयर के अंदर अंदर कन्वर्ट कर देना है। नॉन यूज्ड अमाउंट का क्या करेंगे, Capital Gain वाले जो प्लान है उसमें डाल देंगे, ठीक है। और इसमें भी सेम टू सेम कैलकुलेशन होगी, विद इन थ्री ईयर हमने सेल कर देना है। नेक्स्ट और last fifty four G B long term residential property. हमने ऊपर रेजिडेंशियल हाउस पढ़ा था, बट ये शॉर्ट टर्म के लिए भी हो सकता था, लॉन्ग टर्म के लिए भी, है ना, क्योंकि ट्वेंटी फोर मंथ से ज़्यादा का था ये, लेकिन यहाँ पे लॉन्ग टर्म वाला है, स्पेसिफिकली दे रखा है। तो कौन कौन लाइबल होगा, एन इंडिविजुअल और एच यू एफ लाइबल होगा, लेकिन इस बार छत्तीस महीने से ज़्यादा वाला होगा, ठीक है, वो अट्ठाईस महीने से ज़्यादा, चौबीस महीने से ज़्यादा वाला था। और फिर उसके बाद इसमें उनको क्या खरीद सकते हैं वो, कहाँ तक लाइबल होगा, ordinary shares of honourable company, कोई ऑनरेबल कंपनी है तो उसके शेयर्स जो खरीदेंगे तो उसकी कॉस्ट तक आपको टैक्स एग्जम्पशन मिलेगी। टैक्स पीरियड, जो टाइम पीरियड होगा इन्वेस्टमेंट का वो कितना होगा, due date of filling return, return जो फिल करोगे ना तो उसकी ड्यू डेट होगी। नॉन यूज्ड अमाउंट का क्या करोगे, Capital Gain अकाउंट प्लान में डाल दोगे। और न्यू एसेट्स की सेल कर कब कर सकते हो, विद इन फाइव ईयर, ये सबसे अलग है भाई, तो विद इन फाइव ईयर के अंदर आप सेल कर सकते हो डेट ऑफ रिसिप्ट्स के। और ये टैक्स फ्री से टैक्सेबल बनने में ट्रांसफ़र डेट के बीच का इसमें डिफरेंस होता है, मतलब विद इन फाइव ईयर मेन है इसमें, है ना। ओके, तो ये टेबल थी हमारी भाई जो बड़ी ही इंपॉर्टेंट थी, आई होप आपको समझ आ गई होगी। तो इसमें आ, मैंने Capital Gain को बहुत ही सिंपल और इजी लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करी है। मुझे आशा है कि आपको समझ आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी और समझ आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you, thank you so much.